हेलो दोस्तों, वेलकम टू शॉप डॉप इस वीडियो में हम आपको दिखा रहे हैं खलील ममून मिट्टी चिलम के बारे में अगर आप ट्रिडिशनल वे में हुक्का पीना पसंद करते हैं तो ये चिलम आपके लिए बेस्ट है कहा जाता है कि नजाने कितने साल पहले जब इनसानों ने हुक्का पीना शुरू ही किया था तब से आज तक इस चिलम का इस्तिमाल किया जा रहा है यूजिली ये चिलम इतनी असानी से नहीं मिलती बट आप इसे अभी ओर्डर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये वेबसाइट के जरीए जो है अलशान.in या फिर इंस्टाग्राम हैंडल को फॉलो कर आप वहाँ भी अपना ओर्डर प्लेस कर सकते हैं दोस्तों ये चिलम बहुत ही मजबूत मिट्टी से बनी होती है खास बात ये है कि कले की बनी होनी की वज़े से ये आपको थोड़ा ठंडा स्मोक देने में हल्प करती है इन फैक्ट दूसरी चिलम की तरह पेंट उतरना, जंग लगना, एटसक्टर टाइप की दिक्कते आपको परिशान नहीं करती है ये चिलम जितनी पूरानी होती चली जाती है उतनी मजबूत, रफ, देशी और अच्छी दिखने लगती है अगर आप ध्यान से इसका डायमीटर देखेंगे तो आपको ये काफी वाइड लगेगी इतना ही नहीं इसकी डेप्थ भी काफी अच्छी होती है इसका फाइदा ये होता है कि आप इसमें एक बार में अच्छा खासा फ्लेवर डाल सकते हैं अगर आप ग्रुप में इंजॉय कर रहे हैं तो ये चिलम आपके लिए बहुत हेल्फफुल है क्योंकि छोटी चिलम दो-तीन लोगों के हिसाब से परफेक्ट नहीं होती और उसमें बार-बार फ्लेवर चेंज करना पड़ता है इसी विदे से आपने अक्सर बार्स, क्लब्स और कैफेज में नोटिस किया होगा कि खलील ममून की चिलम ही यूज होती है अगर आप सोच रहे हैं कि ये बाउल आपके हुका में फिट होगी या नहीं तो बिलीव मी ये छोटे से बड़े मया पेटाइट से लेकर खलील ममून तक किसी भी हुके में परफेक्टली फिट हो सकती है तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट बॉक्स में बताइए साथ ही साथ हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू सो मच